हेलो दोस्तों, वेलकम और welcome back to my channel, जहां हम बात करते हैं मेकअप, ब्यूटी, ट्रेंडिंग, फैशन और मम्मी टॉक की। आज की वीडियो में मैं लेके आई हूँ एक बार फिर से ऑल अबाउट साड़ी। जी हाँ, वो परिधान जिसको पहन के कोई भी औरत, कोई भी लड़की सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगती है, सबसे ज़्यादा सुंदर लगती है। और ये वो आउटफिट है जब आपके दिमाग में कुछ नहीं समझ में आए, कहीं भी जाना हो, पार्टी में, फंक्शन में, कहीं भी फॉर्मल मीटिंग में, तो आप आंख बंद करके इसको पिक कर सकते हैं, ये साड़ी उठाते हैं और पहन लेते हैं। लेकिन आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ अपनी <laughs> अपनी मतलब मोटी लड़कियों की। देखिए, बॉडी शेमिंग नहीं कर रही हूँ मैं, इसीलिए अपनी बात कर रही हूँ। मैं बात करने वाली हूँ प्लस साइज़ गर्ल्स की, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा ऐसा होता है कि आप मार्केट गए हैं, किसी और लड़की ने साड़ी पहना है, उसके ऊपर वो साड़ी बहुत सुंदर लग रही है और आपको लगा कि आप पे भी बहुत अच्छी लगेगी और आपने ख़रीद लिया। घर आने के बाद आपको रिग्रेट होता है कि यार ये साड़ी उतनी अच्छी नहीं लग रही है मुझ पर जितनी उस पर लगती थी। तो आज के वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि हर किसी का बॉडी टाइप अलग होता है और हर किसी को अपने बॉडी टाइप के हिसाब से साड़ी पहननी चाहिए, ठीक है। तो आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ प्लस साइज़ गर्ल्स की कि उनको साड़ी के ये जो ट्रिक्स हैं ये कैसे अप्लाई करना चाहिए या फिर उनको साड़ी कैसे पहननी चाहिए कि वो बहुत ही स्टाइलिश दिखें, ठीक है। हाँ, मुझे पता है आज सबका ध्यान मेरे गजरे पे होगा। <laughs> एक्चुअली ये ना मीशो फाइंड है, मुझे ये ना बहुत गजरा नहीं है, फ्लावर्स हैं अलग अलग क्लिप्स वाले, मुझे ये इतना सुंदर लगा और मुझे मिला ना आज ही मिला है। तो फिर मैं अभी पहन के, मतलब पहन के नहीं, आ, पता नहीं, बस ऐसे ही मन हुआ कि आज मैं ये गजरा लगा के, मतलब ये फ्लावर्स लगा के उसके बाद आपको दिखाऊं और आपसे पूछूं कैसा लग रहा है। और पता है बहुत सस्ता मिला है, वन सिक्सटी रुपीज़ में मुझे छः फूल मिल गए हैं। तो अगर आपको लिंक चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको लिंक दे दूँगी। और ये ना बहुत ही प्लास्टिकी वाले नहीं हैं, ये बिल्कुल ऐसे कागज़ जैसे लग रहे हैं, लेकिन काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। काफ़ी दिन तक चल जाएगा अगर मैं इसको संभाल के रखती हूँ। तो हाँ, हम बात करने वाले हैं कि प्लस साइज़ गर्ल्स को साड़ी खरीदते समय या साड़ी स्टाइल करते समय किन किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। तो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जिसकी मैं बात करूँगी वो है साड़ी का फैब्रिक। जी हाँ, देखिए वैसे तो साड़ी सारी ही अपने आप में बहुत खूबसूरत लगती हैं, लेकिन जब बात आती है प्लस साइज़ गर्ल्स की ना, तो उनको साड़ी का फैब्रिक बहुत ज़्यादा ध्यान से ख़रीदना चाहिए। उनको वो साड़ी का फैब्रिक ज़्यादा मतलब पसंद आना चाहिए या वही फैब्रिक लेना चाहिए जो कि बॉडी हगिंग हो, यानी वो फैब्रिक जो सॉफ्ट फैब्रिक होती है, जो कि बॉडी से अच्छे से चिपक के फिट फिटिंग के साथ आए। जैसे आप शिफॉन ले सकते हैं, आप जॉर्जेट ले सकते हैं, या फिर आप देखिए सिल्क भी ले सकते हैं, लेकिन सिल्क में आप सॉफ्ट वाला सिल्क पिक कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा वो खड़ी खड़ी जो साड़ियाँ होती हैं ना, जो टाइट टाइट सी, उनको आपको बिल्कुल पिक नहीं करना है। तो आपको फैब्रिक का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। सेकेंड चीज़ की मैं बात करूँ तो प्रिंट की।
प्रिंट और बॉर्डर दोनों चीज़ों की मैं बात करूँगी। देखो प्रिंट बड़े बड़े फूलों वाले, बड़े बड़े प्रिंट्स वाले साड़ी आपको नहीं पसंद करना है, बिल्कुल नहीं लेना है, आपको लेना है छोटे प्रिंट्स वाले। और मैं वही चीज़ें बता रही हूँ जो मैं देखिए अभी मैंने पहना भी है। मेरी साड़ी का फैब्रिक देखिए कितना सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छा शिफॉन की साड़ी है। और प्रिंट की भी मैं बात कर रही हूँ, प्रिंट तो नहीं है लेकिन कढ़ाई वाली भी साड़ी देखिए, अब मैंने छोटे छोटे प्रिंट लिए हैं। तो जो छोटे छोटे प्रिंट होते हैं ना वो आपको और बल्कि नहीं दिखाते हैं, आपकी आपको थोड़ा सा होता है ना, एक तो फैब्रिक अच्छा है तो आपकी बॉडी को एक शेप दे देता है, प्लस छोटे छोटे अगर ये प्रिंट्स हैं ना तो आपको थोड़ा सा स्लिम दिखाता है। तो आप छोटे प्रिंट्स पिक कर सकते हैं। बॉर्डर की मैं बात करूँ तो कोशिश करिए या तो बॉर्डर नहीं हो बिल्कुल, और बॉर्डर हो भी तो बहुत ही पतला हो या ना हो। मोटे बॉर्डर की साड़ी अगर आप पहनते हैं तो आप बहुत ही मोटे दिखेंगे। और ये जो मोटे बॉर्डर की साड़ी के साथ ब्लाउज में मोटा सा बॉर्डर लगवा देते हैं ना, वो तो बिल्कुल ही ना करिए। खैर हम ब्लाउज पे भी आएंगे। तो ये है साड़ी। प्लस साड़ी पिक करते समय आपको डबल शेड वाली साड़ी नहीं पिक करना है, मतलब हाफ एंड हाफ जो साड़ी होती है, आधी किसी और फैब्रिक की, आधी किसी और फैब्रिक की, प्लस दो कलर की आधा साड़ी किसी और कलर का, आधा साड़ी किसी और कलर का, ये भी नहीं पिक करना है। तो इस टाइप से साड़ी खरीदते समय आपको दो तीन चीज़ों का ऐसे ख्याल रखना है। अब हम बात करेंगे पूरे लुक का। आपको वो लुक बिल्कुल नहीं लेना है जिसमें ब्लाउज किसी कलर का हो और साड़ी किसी कलर की हो। वैसे आजकल इस टाइप की साड़ियाँ चलती भी नहीं हैं। आजकल ज़्यादातर अगर आपको स्टाइलिश दिखना है, रॉयल दिखना है और प्लस स्लिम दिखना है ना, तो कोशिश करिए मोनोक्रोमैटिक लुक लेने का। मोनोक्रोम लुक का मतलब होता है ब्लाउज से लेके, मतलब सिर से लेके पैर तक आप सिंगल कलर में हैं, आपका ब्लाउज भी उसी कलर का, साड़ी भी, पेटीकोट भी, तो पूरा ऊपर से नीचे अगर आपने सिंगल कलर पहन रखा है ना, तो इससे क्या होगा ना, आपकी बॉडी जो होती है ना वो बिल्कुल स्लिम सी लंबी दिखती है। लंबे दिखेंगे तो आप पतले दिखेंगे ही दिखेंगे। तो आपको इस तरीके से मोनोक्रोम लुक लेना है। उसके बाद हम बात करेंगे ब्लाउज कैसा होना चाहिए। देखिए ब्लाउज पिक करते समय मेरी ये वाली ब्लाउज तो मैं थोड़ी दुबली थी तब सिलवाया था, लेकिन कोशिश करिए ना फुल स्लीव्स की ब्लाउज पहनिए। फुल स्लीव्स की ब्लाउज अगर आप पहनते हैं ना तो इससे भी आपका जो बॉडी है ना वो थोड़ा सा, एक तो आपके हाथ का यहाँ का जो फैट है वो छुप जाएगा, प्लस आपके हाथ थोड़े लंबे दिखेंगे। तो जहाँ भी अगर आप लंबाई को इंक्लूड करते हैं ना तो अपने आप आप स्लिमर दिखने लगते हैं। तो कोशिश करिए फुल बाजू अगर आप पहनते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं तो थ्री फोर्थ बाजू पहनिए, तो उससे आपका ये जो पार्ट है ना ये थोड़ा स्लिमर दिखेगा, लंबा दिखेगा। अब हम बात करते हैं नेक कैसा हो। तो नेक कभी भी आप हाई नेक ना पहनिए। हाई नेक अगर आप पहनती हैं तो आपकी स्किन विजिबल नहीं होगी, तो आपकी हाइट कम लगेगी, और हाइट कम अगर लगी तो फिर आप मोटे लगेंगे। तो कोशिश करिए थोड़ा बहुत स्किन आपका यहाँ विजिबल हो। ज्वेलरी पिक करते समय भी आपको ध्यान देना है कि ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपका नेक ख़त्म हुआ है तो यहाँ तक आपने ज्वेलरी पहन ली, नहीं, आपकी स्किन थोड़ी बहुत विजिबल होनी चाहिए, विजिबल रहेगी तो थोड़ा सा होता है ना कि पोर्शन दिखता रहेगा तो लगेगा कि आप लंबी हैं और लंबाई ऐड होगा तो आप दुबली लगेंगी। तो इस तरीके से पल्लू लेते वक्त आपको ध्यान देना है कि छोटा पल्लू नहीं लेना है, अपनी हाइट के बराबर जितना आप कैरी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि पल्लू में ही फंस के गिर जाए, लेकिन कोशिश करिए जितना लंबा पल्लू रहेगा ना आप लंबे भी दिखेंगे प्लस आप पतले दिखेंगे। तो लंबे पल्लू के साथ ही आप साड़ी पहनिए। प्लीट्स जो हैं, चाहे सामने के प्लीट्स चाहे यहाँ के प्लीट्स, बहुत ज़्यादा मोटा ना बनाएं, मतलब बहुत ही पतला पतला भी आपको नहीं बनाना है, बहुत ही मोटा मोटा नहीं बनाना है। कोशिश करिए कि इतने चौड़े प्लीट्स बनाएं, ठीक है। इससे ना चौड़ा ना इससे पतला, बहुत छोटा छोटा प्लीट्स होगा ना तो वो आप में थोड़ा सा बल्क ऐड करेगा, थोड़ा बल्कि दिखाएगा, और बहुत चौड़ा होगा तो भी। तो आपको कोशिश करना है मीडियम साइज़ के प्लीट्स यहाँ भी बनाइए। और अगर आप फ्री पल्लू करते हैं तो बेस्ट है, और अगर यहाँ आप प्लीट्स वाला पहनना चाहते हैं तो मीडियम साइज साइज़ के ही प्लीट्स आप यहाँ भी बनाइए। तो इस तरीके से आपका ओवरऑल जो लुक है ना वो थोड़ा सा लंबाई ऐड करता जाएगा और आपको थोड़ा पतला दिखाएगा। तो इस तरीके से आप पहन सकते हैं। हील्स अगर आप पहनना चाहते हैं तो और अच्छी बात है। हील्स अगर आप नहीं पहन पाते हैं, कंफर्टेबल नहीं है, तो उसको अवॉइड कर सकते हैं, इतनी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप साड़ी को हील्स के बिना पहनो ना तो कुछ अधूरा लगता है। अगर आप हील्स के साथ साड़ी पहनते हैं ना तो इसमें एक होता है ना चार चांद ऐड हो जाता है, तो एक ग्रेस ऐड हो जाता है, एक क्लास ऐड हो जाता है, ठीक है। आप बहुत ही क्लासी लुक ले लेते हैं। तो थोड़ा बहुत ही हील जितना आप कैरी कर सकते हैं, लेकिन हील्स के साथ ही आप साड़ी पहनिए। अब मैं बात करूँगी पेटीकोट की। तो देखिए पेटीकोट भी आपको बहुत ज़्यादा, देखिए सब लोग कहते हैं कि बॉडी शेप पर पहन लो, जो शेप वेयर आता है वो पहन लो। मैं नहीं आपको कहूँगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ना लोग हम जैसे मैं खुद शेप वेयर में कंफर्टेबल नहीं होती हूँ तो मैं भी पेटीकोट ही पहनती हूँ नॉर्मल कॉटन वाले। लेकिन कॉटन वाले पेटीकोट के साथ आप एक काम कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े ना सिलवाइए, ठीक है, कि कंफर्टेबल के चक्कर में बहुत ही बड़ा है तो वो घाघरा हो जाता है और उस पर साड़ी पहनते हैं तो नीचे से आप बहुत चौड़े हो जाते हैं। तो पेटीकोट सिलवाते समय कोशिश करिए कि बिल्कुल बॉडी से चिपक के नहीं, कॉटन है लेकिन बॉडी से थोड़ा ही लूज, बहुत ही घाघरा बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप पेटीकोट के साथ ये ध्यान दीजिए। अगर आप शेप वेयर में कंफर्टेबल हैं तो आप शेप वेयर पहन सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कंफर्टेबल होती हूँ, सीढ़ियाँ वीढ़ियाँ चढ़ने में बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। तो मैं तो पेटीकोट ही पहनती हूँ और मैं आपसे भी कहूँगी कि पेटीकोट ही बनवा लीजिए अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं। कंफर्टेबल हैं तो आप शेप वेयर पहन सकते हैं, नहीं तो आप पेटीकोट बनवा लीजिए। तो, तो इस तरीके से अगर आप अपनी पूरी साड़ी को स्टाइल करते हैं ना तो आप बहुत ही प्यारे लगेंगे और पतले दिखेंगे। तो उन।
मैं भी अपनी साड़ी को इसी तरीके से स्टाइल करती हूँ। मैं भी प्लस साइज़ हूँ, मुझे भी साड़ी पहन के <laughs> बीच में तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता था, ऐसा लगता था बहुत ही मोटी लग रही हूँ मैं, लेकिन धीरे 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 सीख रही हूँ। सीखते सीखते चीज़ें आई कि कैसे कैरी करूँगी, कैसे सही लगूँगी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। तो ये था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।